नमस्कार साथियों, Jeevan Jyoti डॉक्टर शक्ति प्रोग्राम में एक बार आपका फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। साथियों, ये आप देख रहे हैं सहजन। सहजन इन दिनों खूब बाज़ार में मिल जाता है और आप, आपको मैं अभी अभी सहजन पेड़ से तोड़कर लाया हूँ। तो मैंने सोचा सबसे पहले इसके बारे में आपको बताया जाए कि सहजन क्या कार्य करता है। साथियों, जो सहजन है ये साल में एक बार फल देता है और कई जगह दक्षिण भारतीय के तरफ तो जो है ये हमेशा फल देता है, लेकिन सहजन इस तरफ एक बार में फल देता है। तो साथियों, सहजन का पेड़ जो है जड़ से लेकर के फल, फूल और इसकी फली, ये सभी आयुर्वेद के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से इनका वर्णन किया गया है। और आयुर्वेद में तो यहाँ तक कहा गया है कि सहजन 200 बीमारियों तक ठीक करने में मदद करता है। तो साथियों, इसमें हम जानते हैं कि सहजन के अंदर carbohydrate, protein, calcium, potassium, iron, magnesium, vitamin A, vitamin C और विटामिन बी बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और साथियों, आप लोग जानते होंगे कि जो केमिकल मैंने आपको बताए हैं, हम यही सारे केमिकल हमारे शरीर को बचाने में या हमारे शरीर के अंदर प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में कैसे कार्य करते हैं। तो साथियों, जो ये सहजन है इसको हम सूप के रूप में इस्तेमाल करें तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन इसकी जो है सहजन की सब्ज़ी बना के खाई जाती है। मेरा मानना यह है कि सहजन को हम सूप के रूप में इस्तेमाल करें। और इसका सूप बनाना कैसे है, इसको आप छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए, जैसे कि इतने इतने टुकड़े करने के बाद में एक एक इंच के टुकड़े कर लीजिए। एक एक इंच के टुकड़े करने के बाद में आप इसको अच्छी तरह पानी में उबाल कर, और पानी में उबालने के बाद उसमें हल्का सा काला नमक और हल्की सी काली मिर्च डाल करके केवल सहजन का सूप पिएंगे तो इससे आपको बहुत ही लाभ होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि सहजन का सूप पीने से आपको कौन-कौन सी बीमारियों में लाभ मिलेगा। तो साथियों, ये सहजन का जो सूप है, इसका सूप पीने से या सहजन की सब्जी खाने से पुराने से पुराना गठिया रोग, जोड़ों का दर्द, और वात रोग, वायु रोगों में बहुत ही लाभ मिलता है और आपकी जो हड्डियाँ होती हैं वो अच्छी तरह मजबूत हो जाती हैं। यदि आपके जोड़ों में दर्द है, आपकी कमर में दर्द है, आपके शरीर में कहीं भी दर्द रहता है तो ये सहजन का सूप पीने से बहुत ही लाभ मिलता है। और साथियों, सहजन की जो ये सब्जी है या सूप है, इसको खाने से आपकी जो गुर्दे की और जो मूत्राशय की पथरी होती है वह कटकर धीरे-धीरे निकल जाती है। तो साथियों, ये जो सहजन है इसका आप सूप के रूप में, सब्जी के रूप में इस्तेमाल करेंगे तो आपके शरीर को बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। दूसरा साथियों, यदि हमारे ऐसे बहुत से भाई बहन हैं जिनको मोटापा काफ़ी परेशान करता है और काफ़ी कुछ करने के बाद भी उनका मोटापा एक इंच भी नहीं हिलता है, तो उनके लिए मैं बता दूं कि जो सहजन की पत्तियां हैं, सहजन की पत्तियों का रस पीने से यदि आप सवेरे शाम उनका दो-दो चम्मच रस सवेरे शाम पीते हैं तो उससे आप देखेंगे कि धीरे-धीरे जो मोटापा है वो धीरे-धीरे ख़त्म होने लगेगा और शरीर पूरा एकदम फिट हो जाएगा, जिसके लिए काफ़ी लंबा समय प्रयोग करना पड़ता है। इसमें करीब छः महीने भी लग सकते हैं। तो आप सवेरे शाम दो चम्मच सहजन की पत्तियों का रस पिएंगे तो देखेंगे मोटापा धीरे-धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। और साथियों, इसका सहजन का सहजन का सब्जी या इसका सूप पीने से जो आंतों के जो कीड़े हैं, जो आंत्रकृमि जिनको कहा जाता है, वो पूरी तरह मर जाते हैं और फिर दोबारा नहीं पड़ते हैं। तो आपने हमारी आंतों की जो है सफाई के लिए भी और हमारे आंतों को मजबूती देने के लिए भी हमें सहजन के फली का सेवन करना चाहिए। दूसरा, मैं अपने भाइयों और दोस्तों को बताना चाहूँगा कि जिनको पुरुषार्थ की कमी है उसके लिए सहजन के आठ से दस पुष्प ले लें और इन आठ से दस पुष्पों को ढाई सौ ग्राम गाय के दूध में उबाल कर सवेरे शाम पीने से उनके पुरुषार्थ में जो है बहुत ही फ़ायदा मिलेगा और उनका पुरुषार्थ बढ़ेगा। तो जिनको इस तरह की कमज़ोरी है, जिनको तकलीफ़ होती है या कोई और परेशानी है, उनको अपने मर्दाने की जो ताकत की कमज़ोरी है उसको दूर करने के लिए आठ से दस इसके पुष्प ले लीजिए और ढाई सौ ग्राम गाय के दूध में उबाल करके सुबह शाम पिएंगे तो उससे बहुत ही लाभ मिलेगा।
तो साथियों, ये था सहजन के बारे में और मैं आपको बताना चाहूँगा कि सहजन करीब 200 बीमारियों में उपयोग किया जाता है और मैं यहाँ पर आपको 200 बीमारियों के बारे में नहीं बता पाऊँगा क्योंकि इसमें हर तरह से दिया हुआ है कि आपको कैसे इस्तेमाल करना है। लेकिन मेरा मानना यही है कि यदि आप इसका सूप और इसकी सब्ज़ी खाते हैं तो वो जो 200 बीमारियाँ हैं जो हमारे शरीर में किसी न किसी वजह से होती रहती हैं तो वो सारी धीरे धीरे आपको कवर करना शुरू कर देंगी। आप रोज़ाना सहजन नहीं खाएं, लेकिन हफ्ते में दो दिन, जब इस समय आया हुआ है सहजन, तो हफ्ते में कम से कम दो दिन इसका सहजन का सूप और सब्जी का सेवन करेंगे तो आपके शरीर को बहुत ही लाभ मिलेगा। तो साथियों, ये था सहजन के बारे में जानकारी और मुझे विश्वास है कि आपको सहजन के बारे में जो मैंने जानकारी दी है वो पसंद आई होंगी। और यदि आप सहजन के बारे में कुछ भी मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं आपके सवालों का जवाब ज़रूर दूंगा। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा फिर एक बार कि सहजन करीब 200 बीमारियों में रामबाण इलाज का इसका है और मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको 200 बीमारियों के बारे में नहीं बता पाऊँगा। तो साथियों, आज के लिए बस इतना ही और मैं चाहता हूं कि आप लोग इस सहजन का इस्तेमाल करें और स्वस्थ रहें और निरोगी रहें। नमस्कार।